Welcome back friends. दोस्तों आप लोगों का मेंस का एग्जाम भी होने वाला होगा और Current Affairs जो है वो आपके मेंस में पूछी जाती है, SSC के भी कुछ एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो आप इसको एक बार थोरली रीड कर लें ताकि आपको वीक के क्वेश्चंस पता चल जाएं। अप्रैल के काफ़ी जरूरी क्वेश्चंस हैं, इसको मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ MCQ फॉर्मेट में। और जो लोग पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि हर एक वीडियो का अपडेट आप तक आता रहे। और वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके आप अपने डाउट पूछ सकते हैं और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। यहाँ पर टोटल जो क्वेश्चंस हैं वो 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके SBI PO के लिए भी जरूरी है, Bank of Baroda और भी एग्जाम्स जो मणिपाल के होते हैं उनके लिए, और IBPS में जो एग्जाम्स होने वाले हैं उनके लिए जरूरी है, और SSC के एग्जाम्स जो होने हैं उनके लिए भी दोस्तों जरूरी हैं, या फिर आप अदर स्टेट एग्जाम्स के लिए अपीयर करने वाले हैं तो वहाँ पर भी ये क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको विद एक्सप्लेनेशन क्वेश्चंस बताऊंगा कि इसकी बैकग्राउंड हिस्ट्री क्या है। तो स्टार्ट करते हैं आज की अपनी क्लास। सबसे जो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर इसमें दिया है, the third edition of international conference and exhibition on steel industry, जिसका नाम रखा गया है इंडिया स्टील 2017, ये अभी किस सिटी में हुई? ओके, ये थर्ड एडिशन है, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है जो स्टील इंडस्ट्री के ऊपर होती है। तो ये दोस्तों अभी हाल ही में मुंबई में हुई। ठीक है, इसकी थोड़ी सी बैकग्राउंड हिस्ट्री जान लेते हैं। जो हमारे यहाँ के यूनियन स्टील मिनिस्टर हैं जिनका नाम है चौधरी बीरेंद्र सिंह, इन्होंने इसको इनॉग्रेशन किया, इसका इन्होंने शुभारंभ किया और ये 3 दिन की एक कॉन्फ्रेंस थी, ओके, जो कि मुंबई में हुई। तो ये चीज़ भी आप यहाँ पर नोट डाउन कर लें। और साथ में दोस्तों ये ऑर्गेनाइज किसके द्वारा हुई? FICCI। ये क्या है? Federation of India, Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry, ये फिकी है। ठीक है, इसको आप सही कर लें, FICCI, okay, along with the Union Ministry of Steel. Fine. तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसके द्वारा ऑर्गेनाइज हुई और किसने इसका इनॉग्रेशन किया और कहां पर हुई। तो तीन बातें हमारी यहां से क्लियर हो गई। और एक क्वेश्चन ये बन जाता है कि कौन सी कंट्री जो है वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है इस स्टील प्रोडक्शन का, क्रूड स्टील का। तो ये है दोस्तों पहली पोजीशन पर आता है चाइना। ठीक है, तो आप ये चीज़ भी यहाँ पर नोट डाउन कर सकते हैं। और इंडिया जो है वो थर्ड है। ठीक है, भारत जो है थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है क्रूड स्टील का, और फर्स्ट पोजीशन पर कौन है? चाइना है। दोस्तों ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि which Indian cricketer will be honoured with 75th Master Dinanath Mangeshkar award. ये भी 75वां मास्टर दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड जो है ये दिया गया है। तो ये कौन से इंडियन क्रिकेटर को दिया गया, इसका आपको नाम बताना है। तो ये दोस्तों कपिल देव को दिया गया। इनका जो आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन था क्रिकेट के लिए, तो उसमें उसके लिए इनको ये अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये अवार्ड जो है बेसिकली जो आरएसएस के चीफ हैं मोहन भागवत जी, इन्होंने दिया। और, और भी बहुत सारे लोगों को दिया गया है, जैसे कि आमिर खान को भी दिया गया है इंडियन सिनेमा के लिए, और ये पहली बार किसी अवार्ड फंक्शन में आए हैं, तो ये लिस्ट भी आप नोट डाउन कर लें। तो इनके साथ में आमिर खान को दिया गया, जो इनकी दंगल मूवी थी इसके लिए दिया गया, तो ये चीज़ आप नोट डाउन कर लें। और ये जो आरएसएस के चीफ हैं मोहन भागवत जी, इनके द्वारा ये दिया गया। जो ये दीनानाथ मंगेशकर हैं, ये जो हमारे यहाँ जिनको कोकिला कहा जाता है, ठीक है, तो लता मंगेशकर जी के ये पिताजी हैं, ठीक है, तो इनके नाम पर ये अवार्ड दिया जाता है। और इसके अलावा एक एक्ट्रेस हैं बी जया तिमाला वाली, इनको दिया गया मास्टर दीनानाथ विशेष पुरस्कार जो है, इनका जो हिंदी, हिंदी सिनेमा है इसमें कंट्रीब्यूशन करने के लिए, ठीक है। तो ये जो लिस्ट है, तीन लोग हैं, इनका नाम नोट डाउन कर लें क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आने के आपके काफ़ी चांसेस बन जाते हैं। अगला जो दोस्तों क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा है who has won the 2017 Time magazine's most influential person readers poll. तो ये 2017 का टाइम मैगजीन के द्वारा मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पर्सन, मतलब कि सबसे ज़्यादा प्रभावशाली जो, अ, पर्सन रीडर पोल है उसमें किसका नाम है, तो ये है नाम दोस्तों रॉड्रिगो ड्यूट्री के। अब ये है कौन, इनकी हम बात करते हैं, फिलीपीन के प्रेसिडेंट हैं जिन्होंने ये टाइम मैगजीन रीडर पोल में इनमें जो 100 लोगों की लिस्ट होती है उसमें टॉप पर आए हैं ये। और जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और पेटीएम के जो फाउंडर हैं विजय शेखर शर्मा, ये दो इंडियंस हैं जिन्होंने लिस्ट में नाम अपनी जगह बनाई, तो ये चीज़ भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। ओके, अगला जो दोस्तों क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है कि वो कौन सा कंट्री है जो होस्ट करेगा fourteenth edition of United Nations International Day of Vesak 2017। तो ये दोस्तों करने वाला है श्रीलंका, ठीक है। अब इसके बारे में भी मैं आपको बताता हूँ इसमें है क्या बेसिकली। अब ये क्या है कि बेसक जो है एक जो बुद्धिस्ट ट्रेडिशंस हैं तो इनसे ही रिलेट करता है, और इसमें इस दिन क्या होता है, एनिवर्सरी होती है और जो बुद्धा है लॉर्ड बुद्धा इनकी, तो इसके तौर पर ये मनाई जाती है। तो आप ये भी नोट डाउन कर लें जो श्रीलंका में अभी हाल ही में हुआ है ये। ओके, और इसकी थीम काफ़ी ज़रूरी है, थीम है Buddhist teachings for the social justice and sustainable world peace. तो ये थीम काफ़ी ज़रूरी है, आप इसको भी नोट डाउन कर लें। और जो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, इन्होंने इनॉग्रेट किया है इस यूएन बेसक डे को कोलंबो में 12 मई से, ठीक है। तो ये डेटा भी आप इसको नोट डाउन कर लें, ये इसको करेंगे। और कैपिटल कोलंबो की क्या है, ये श्रीलंका की कैपिटल क्या है, कोलंबो है। और इसके जो श्री जयवर्धने हैं कोटे, ये क्या है, एडमिनिस्ट्रेटिव है यहाँ पर। और प्रेसिडेंट कौन है, ये है मैत्रीपाला सिरिसेना। और प्राइम मिनिस्टर कौन है, रानिल विक्रमासिंघे, ठीक है। करेंसी क्या है, श्रीलंकन रुपी। तो ये चीज़ें भी आप यहाँ पर साइड में नोट डाउन कर लें क्योंकि आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है, ठीक है। काफ़ी दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओके। और ये बुद्धा से, बुद्धा के ट्रेडिशन से रिलेट करता है और उनके जो बर्थ एनिवर्सरी है उसको ये मनाता है, मनाया जाता है उस तौर पर, तो इसलिए जरूरी क्वेश्चन बन जाता है।
अगला जो फिफ्थ प्रश्न है, इसमें आपसे पूछा है कि मंगोलिया ने लॉन्च किया है पहला सैटेलाइट जिसका नाम है मंगोल सेट वन, अभी हाल ही में किया है। तो ये मंगोलिया की कैपिटल कौन सी है, ये आपसे पूछा गया है। तो ये दोस्तों उलानबातर। देखिए हम क्या करते हैं कि जो भी क्वेश्चन हाईलाइटेड होता है, जो भी कंट्री हाईलाइटेड होता है, तो उसकी आपको कैपिटल करेंसी भी बताते रहते हैं ताकि आपका अगर क्वेश्चन वहां से आए तो आप उसको आसानी से बना लें। ओके, और ये जो सैटेलाइट किसके पार्टनरशिप से लॉन्च की गई है, एशिया ब्रॉडकास्ट सैटेलाइट जो है in partnership with the satellite helps with the space research में ये लाभदायक होगी। Map making and preparing for the natural disaster, ठीक है, तो इसमें ये काफ़ी काम आएगी। और कैपिटल की अगर बात की जाए मंगोलिया की तो वो क्या है, ये मैंने आपको बता दिया, उलानबातर। और करेंसी क्या है, मंगोलियन टोगरोग। और वहाँ के प्रेसिडेंट आप नोट डाउन कर लें और प्राइम मिनिस्टर भी। तो अगर यहाँ से क्वेश्चन बनता है तो आप आसानी से इसको बना सकते हैं। अगला जो दोस्तों क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा है किस शहर में 2017 यूनाइटेड नेशंस ओशियन कॉन्फ्रेंस जो है ये होगी। तो ये दोस्तों होगी न्यूयॉर्क यूएसए में, ठीक है, तो आप इसको यहाँ पर नोट डाउन कर लें। और ये को होस्टेड किसके द्वारा है, ये गवर्नमेंट जो फिजी की है उसके द्वारा, और स्वीडन, ये यूएस के, यूएस में न्यूयॉर्क में ये होगी, ठीक है, तो आप इसको नोट डाउन कर लें 5 से 9 जून के बीच में, फाइन। और इस पर क्या डिस्कशन क्या होगा, इस पर डिस्कशन होगा to conserve and sustainably use the ocean, seas and marine resources for the sustainable development, ठीक है, तो मतलब कि समुद्र की रिसोर्सेज जो हैं उनका यूटिलाइजेशन किस तरीके से किया जाए, ओके, तो इसके ऊपर ये एक डिस्कशन होगा। तो ये जो कंप्लीटली कॉन्फ्रेंस है इस टॉपिक को रिलेट करती है। और इस वर्ष की थीम क्या है, our oceans our future, ठीक है, तो आप इसको दोस्तों नोट डाउन कर लें। अगला जो क्वेश्चन है ये काफ़ी ज़रूरी है, इसमें पूछा गया है कि भारत ने अभी कितना कंट्रीब्यूशन दिया है United Nations election assistant programme के लिए। तो ये दिया है दोस्तों 250000 इतने यूएस डॉलर्स, ठीक है, तो ये चीज़ आप नोट डाउन कर लें, काफ़ी ज़रूरी क्वेश्चन भी बन जाता है क्योंकि भारत ने इतना कंट्रीब्यूशन किया है यूएन इलेक्शंस असिस्टेंट प्रोग्राम। और इसका मेन एम ये है कि जहां पर डेमोक्रेसी है या वहां पर इलेक्शंस प्रोसीजर्स हैं तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रोल सिस्टम्स को क्रिएट किया जाए, वहां पर डेवलप किया जाए और इलेक्शंस कराए जाए। तो इसके लिए कंट्रीब्यूशन भारत का है, ये काफ़ी सराहनीय कदम है। ओके, तो ये चीज़ आप समझ सकते हैं इसका थीम क्या है बेसिकली। अगला जो दोस्तों प्रश्न है इसमें आपसे पूछा है which city has been designated UNESCO world book capital 2018। वो कौन सा शहर है जिसको यूनेस्को वर्ल्ड बुक कैपिटल 2018 के तौर पर डिजिग्नेट किया गया है? तो ये है दोस्तों एथेंस, ठीक है। अब एथेंस जो है ये ग्रीस की कैपिटल है। ये क्वेश्चन कम से कम बैंक में काफ़ी बार ये पूछा जा चुका है, दो से तीन बार तो ये हर आ, कम से कम प्रीवियसली पूछा जा चुका है। और इसको यूनेस्को वर्ल्ड बुक कैपिटल 2018 के तौर पर इसको किया गया है प्रोजेक्ट, ठीक है, डिजिग्नेटेड किया गया है। अगर बात की जाए 2017 का कौन था, तो ये था the capital of Republic of Guyana, okay, तो इसको भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। और एथेंस जो है ये 18 सिटी है जो कि वर्ल्ड बुक कैपिटल बनी है। और अभी हाल ही में कोनेक्रे, ये क्या है, रिपब्लिक ऑफ गुयाना की कैपिटल सिटी है, इसको 2017 का जो यूनेस्को वर्ल्ड बुक बनाया गया था ये डिजिग्नेट किया गया था, ठीक है। तो 2017 का भी आपको पता चल गया। 2018 का क्या है, एथेंस जो कि ग्रीस की कैपिटल है, राजधानी है। अगला जो दोस्तों क्वेश्चन है ये आपसे इस तरह से पूछा गया है कि कौन सी सिटी जो है, which city hosted the first ever India Indonesia energy forum, जो IIEF है, इसको कौन सी सिटी ने पहली बार को ये होस्ट किया है, ठीक है। तो ये है दोस्तों जकार्ता, ठीक है। और जो हमारे यहाँ के यूनियन, बेसिकली इसमें दो लोगों का नाम है तो आप नोट डाउन कर लें। Union minister of the IC's power coal जो है रिन्यूएबल एनर्जी के लिए पीयूष गोयल जी, और इंडोनेशिया, क्योंकि इंडोनेशिया की क्या है, कैपिटल है, इंडोनेशिया के जो ministry of the energy and mineral resources हैं जिनका नाम है इग्नोसिस, ठीक है। तो इनका ये मीटअप हुआ था first India Indonesia energy forum में, ओके, और जो कि जकार्ता इंडोनेशिया में हुआ। तो ये आप नोट डाउन कर लें। और कैपिटल क्या है, जकार्ता है, करेंसी है इंडोनेशियन रुपया, और वहाँ के प्रेसिडेंट कौन है, जोको विडोडो, ठीक है। तो इनका नाम जो है यहाँ पर जो भी इंफॉर्मेशन है येलो कार्ड्स आपको दिए हैं, ये काफ़ी जरूरी है, तो आप इनको बीच बीच में नोट डाउन करते रहें। और आपको कहीं पर अगर कोई किसी क्वेश्चन में डाउट होता है तो आप कमेंट करके हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं। अगला जो दोस्तों क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि वो कौन सी कंपनी है जो पहली री इंश्योरेंस कंपनी बन गई है to set up base in the financial hub Gujarat international financial tech city GIFT city. तो देखो G I F G I F T city जो है Gujarat international finance tech city, इसमें वो कौन सा री इंश्योरर है, वो कंपनी जो है अब अपना बेस सेटअप करने जा रही है, ठीक है, इस फाइनेंशियल हब में। तो उस कंपनी का नाम है जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, जो कि GIC री के नाम से जानी जाती है। तो आप इस चीज़ को नोट डाउन कर लें। और ये इंटरनेशनल फाइनेंस टेक सिटी जो गुजरात में यहाँ पर अपना जो फाइनेंशियल सर्विसेज है इसको सेटअप करेगा, ठीक है। तो आप इस चीज़ को नोट डाउन दोस्तों कर सकते हैं। और जो रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पर मैंने दे रखी है, ओके। तो जो general insurance corporation of India GIC Re है, ये पहली री इंश्योरेंस कंपनी है जो कि ओपन करेगी अपना office first international financial services centre IFSC at Gujarat international finance tech city GIFC city, जिसको इस नाम से जाना जाता है। एक बहुत ही जरूरी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर, बेल्जियम जो है has become the first country to open an honorary consulate honorary consulate office in Gujarat, okay. तो ये बेल्जियम जो है ये अपना फर्स्ट जो है ये ऑनरी कंसल्टेट ऑफिस जो है यहाँ पर सेटअप करेगा। तो कुछ कंट्री का नाम पूछा जा सकता है आपको, तो ये चीज़ आप नोट डाउन कर सकते हैं।
अगला जो दोस्तों क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा है कि वो कौन सा स्टेट गवर्नमेंट है जिसने एक एमओयू साइन किया है, जो किसके साथ में, with Bill and Melinda Gates Foundation for Agricultural Transformation. तो आपको पता होगा कि बिल एंड मेलिंडा कौन है। ये दोस्तों बिल गेट्स और बिल गेट्स की वाइफ जो है ये मिलकर एक समूह चलाते हैं जिसको कहते हैं बिल एंड मेलिंडा फाउंडेशन। तो ये जो एग्रीकल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए एक राज्य है भारत का जिसने एक एग्रीमेंट साइन किया है, ओके, और वो एग्रीमेंट किस लिए, एग्रीकल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए। तो ये किया है उड़ीसा सरकार ने, ठीक है। तो इसमें हम जान लेते हैं कुछ बातें। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इंप्रूव करना जो स्मॉल होल्डर्स हैं, फार्मर्स हैं, इनकी लाइफ्स को, और प्रमोट करना इंक्लूसिव एग्रीकल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन को, ठीक है। तो अगला जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा है कि वो कौन सा कंट्री है जो अभी हाल ही में लॉन्च किया है its first unmanned cargo spacecraft, जिसका नाम क्या है, तियानजू वन, ठीक है। तो ये permanently man space station the next few years, ठीक है। तो ये इसका आपको नाम बताना है। तो ये कौन सा कंट्री है, वो है दोस्तों चाइना, ठीक है। तो इसी के साथ दोस्तों मैं एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा, ये जो अनमैन कार्गो स्पेसक्राफ्ट है ये चाइना ने जो किया है, तो चाइना जो इस तरह की टेक्निक को यूज़ करने वाला तीसरा देश बन चुका है। इससे पहले यूएस और रसिया जो है वो ऑलरेडी जो है रिफ्यूलिंग इन स्पेस ऑलरेडी करते आ रहे हैं, तो ये चीज़ भी आप समझ सकते हैं यहाँ पर। अगला जो क्वेश्चन है इसमें कहा गया है कि मनप्रीत कौर जिन्होंने अभी हाल ही में गोल्ड जीता है एशियन ग्रैंड प्रिक्स में, तो ये किस स्पोर्ट से रिलेट करती हैं? ये दोस्तों शॉर्ट पुट से रिलेट करती हैं, ठीक है। तो ये है इनकी पिक्चर, आप इससे समझ सकते हैं, ठीक है। और ये एक तरह का गोला फेंक ही है, ओके, तो इसको हम कहते हैं शॉर्ट पुट, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि आरबीआई ने अभी अनाउंस किया है कि एक एमओयू साइन करने वाला है वो गयाना की बैंक के साथ, बैंक ऑफ गयाना के साथ पे, किस लिए, supervisory cooperation and exchange of supervisory information. दोस्तों बहुत सारे एग्रीमेंट इस तरीके के हुए हैं सेम कंसेप्ट पर, तो हम टॉपिक के साथ डिस्कशन कर रहे हैं कि ये बैंक ऑफ गयाना के साथ है, हम ये नहीं पूछ रहे हैं कि ये किसके साथ हुआ है। तो ये बैंक ऑफ गयाना के साथ में हुआ है। तो करेंसी बता दें आप गयाना की क्या है, ये है दोस्तों वहां पर डॉलर, ठीक है। और कैपिटल क्या है, जॉर्ज टाउन, और करेंसी वहां की क्या है, ग्यानीज डॉलर, ठीक है। ये चीज आप नोट डाउन कर लें। अगला जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा है कि AU Financiers India recently converted itself into small finance bank. तो ये जो कंपनी है इसने अपने आप को कन्वर्ट किसमें किया है, स्मॉल फाइनेंस बैंक का इसको अप्रूवल मिल गया है। और स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए मिनिमम कैपिटल जो है वो कितनी होनी चाहिए, तो इसका सही जवाब है 100 करोड़ रुपए, ठीक है। अभी हम अपकमिंग मुश्किल से 3 से 4 दिनों में इन टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करेंगे Banking के। तो हम फर्स्ट फेज में बहुत सारे नए टॉपिक जो आपके Exams में पूछे जाते हैं उनका डिस्कशन आपसे करेंगे, ओके। यहाँ पर दोस्तों ये जो क्वेश्चन पूछा है इसमें कहा है कि हु अमंग द फॉलोइंग, इसमें से कौन सा जो प्रेजेंट चेयरमैन है ट्वेंटी फर्स्ट लॉ कमीशन के, ठीक है। ये हैं बलबीर सिंह चौहान, तो आप इनका नाम नोट डाउन कर लें। और बहुत ही ज़्यादा दोस्तों ज़रूरी है, क्या हुआ है कि जो हमारे यहाँ के ministry of the law and justice minister हैं, ये हैं रविशंकर प्रसाद जी, इन्होंने इनॉग्रेशन किया है। तीन वेलफेयर इनिशिएटिव्स हैं जो डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के अंदर आ जाते हैं, तो इन तीनों को हम एक एक करके समझ लेते हैं कि प्रो बोनो लीगल सर्विसेज क्या है और टेली लॉ सर्विसेज क्या है और न्याय मित्र प्रोजेक्ट। ये तीन चीज़ें अभी हाल ही में लॉन्च हुई हैं, तो इनको आप समझ लें। और लॉ कमीशन की ये बात है तो लॉ से रिलेटेड है, लॉ जस्टिस डिपार्टमेंट से, तो इसलिए हमने आपको ट्वेंटी फर्स्ट लॉ कमीशन के बारे में भी बताया कि ये कौन है। ये है बलबीर सिंह चौहान जो इसके चेयरमैन है, ठीक है। तो पहला हम प्रो बोनो लीगल सर्विसेज की बात करेंगे। इसके थ्रू क्या है कि जो लॉयर्स हैं जो प्रोवाइड कराना चाहते हैं legal services free of cost, वो अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं वेब बेस्ड प्लेटफॉर्म पर, तो उसका नाम क्या है, प्रो बोनो लीगल सर्विसेज, ठीक है। दूसरा क्या है, टेली लॉ सर्विसेज। इसका मेन एम क्या है, कनेक्ट करना मार्जिनलाइज कम्युनिटीज के साथ में और लॉयर्स जिसके कि वो लोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग फैसिलिटीज के थ्रू कनेक्ट हो सके। तो ये एक बेसिकली जो सेटअप है, ओके, ये क्या है, सी एस सी, जो common services centre to be setup at common services centre यहाँ पर, ठीक है। तीसरा क्या है, न्याय मित्र प्रोजेक्ट। इसका मेन एम क्या है कि रिड्यूस करना जो पेंडिंग लोअर जो केसेस हैं लोअर कोर्ट्स में, जो पेंडिंग केसेस हैं इनको सोल्यूशन देना, with a special focus on the cases which are more than ten years old. जो 10 साल पुराने केसेस हैं न्याय मित्र प्रोजेक्ट के अंतर्गत उनको जल्दी से जल्दी सुलटाना। तो ये तीन पॉइंट्स जो हैं आप इनको समझ लें, अगर आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाए तो आप आसानी से बना लें। अगला जो दोस्तों प्रश्न है, इसमें आपसे पूछा गया है कि which state government has launch Kilkari app. वो कौन सा राज्य सरकार है जिसने भी हाल ही में किलकारी एप्लीकेशन जो है ये लॉन्च किया। इसका मेन अवेयरनेस क्या है कि जो प्रेग्नेंट वुमेन है इनके बीच में कुछ इंफॉर्मेशन जो है वो पहुंचाना, ठीक है। तो ये क्या है दोस्तों, हरियाणा ने, ओके। और साथ में और भी बहुत सारी चीजें हुई हैं। तो ये जो नेशनल हेल्थ मिशन का ही पार्ट है, ओके, ये किलकारी एप्लीकेशन जो है ये लॉन्च किया गया है हरियाणा के द्वारा। और ये एक मोबाइल बेस्ड एप्लीकेशन है किलकारी, जिसमें जो प्रेग्नेंट वुमेन है इनको जरूरी जो इन्फॉर्मेशन है वो मुहैया कराई जाएंगी। और साथ में जो हरियाणा के चीफ मिनिस्टर हैं मनोहर लाल खट्टर, इन्होंने अनाउंस कर दिया है कि अब ये बल्लभगढ़ का नाम चेंज कर देंगे। दोस्तों अभी हाल ही में क्या हुआ था कि गुड़गांव जो था नाम, उसका नाम क्या हो गया, गुरुग्राम, ओके, ये हुआ था। तो अभी हरियाणा में चेंजेस हुआ था। अब बल्लभगढ़ का नाम क्या हो जाएगा, बलरामगढ़ हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप नोट डाउन कर लें, बलरामगढ़ कर दिया जाएगा बल्लभगढ़ का नाम, ठीक है। बल्लभगढ़ क्या है, एक छोटा सा टाउन है, is a town and tehsil sub district है, फरीदाबाद डिस्ट्रिक्ट में आ जाता है जो हरियाणा, और ये जो एनसीआर का ही रीजन जो है ऑलमोस्ट बॉर्डर पर लगता है, ठीक है। तो बहुत सारे जो एनसीआर के रीजन्स हैं वो हरियाणा के साथ शेयर्ड में है, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर नोट डाउन कर लें। अगला जो दोस्तों क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा गया है कि वो कौन सा स्टेट है, विच स्टेट टीम जिसने अभी 2017 का नेशनल यूथ एथलेटिक्स चैंपियनशिप अपने नाम पर किया। तो ये किया है हरियाणा ने। तो ये चीज़ आप यहाँ पर नोट डाउन कर लें। और और भी कुछ ज़रूरी यहाँ पर चीज़ें हैं। हरियाणा ने जो ये किताब अपने नाम पर किया है, किसको हराया? केरला को, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप यहाँ पर नोट डाउन कर लें। और हमारे यहाँ के जो जेवलिन थ्रो प्लेयर हैं दमनीत सिंह पंजाब से आते हैं, ये डिक्लेयर किया गया है best athlete in boy category. और गर्ल्स में अपर्णा रॉय, ठीक है, जिन्होंने 100 मीटर हर्डल्स रेस जो है ये एथलीट हैं, तो इनको बेस्ट कंसीडर किया गया है। तो ये दो नेम जरूरी हैं दोस्तों, इनको आप साइड में नोट डाउन कर लें। अगला जो 19 क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा गया है कि वो कौन सा स्टेट गवर्नमेंट है जिसने अभी हाल ही में एक एमओयू, एमओयू का मतलब होता है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, ये साइन किया है इंडियन रेलवेज के साथ में, जो ग्रीन कवर को एक्सपेंड करेगा। तो हम जान लेते हैं ग्रीन कवर है क्या। दोस्तों ये जो रेलवे ट्रैक है इनके किनारे पर प्लांटेशन करना, that is called the green cover, तो इसको बढ़ावा दिया जाएगा। ये फॉरेस्ट्री डिपार्टमेंट के कोलेबोरेशन से ये पॉसिबल हो पाएगा। तो वो कौन सा स्टेट है, स्टेट का नाम क्या है? महाराष्ट्र, ठीक है। तो आप इसको भी नोट यहाँ पर कर सकते हैं। और ट्रीज का प्लांटेशन किया जाएगा, ठीक है, रेलवे ट्रैक्स के साइड में। और the state forest department has plan to plant the 4 crore trees, 4 crore जो है ट्रीज इनकी प्लांटिंग की जाएगी। ओके, तो ये चीज़ आप नोट डाउन कर लें। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि Olympic Council of Asia, OCA जिसका शॉर्ट फॉर्म में नेम है, इसने अनाउंस किया है कि एक ऐसा गेम जिसको फुल्ली स्पोर्ट्स का स्टेटस दे दिया जाएगा 2022 के जो एशियन गेम्स होंगे उसमें। तो ये है दोस्तों वीडियो गेमिंग। अब वीडियो गेमिंग जो है 2022 के एशियन गेम्स में आ जाएगा। तो 2022 के एशियन गेम्स कहाँ पर हो रहे हैं ये भी आपको पता होना जरूरी है। तो ये दोस्तों हो रहे हैं चाइना में, कहाँ पर? हांगझू में, ठीक है। तो ये चीज़ आप नोट डाउन कर लें। अगला क्वेश्चन भी एशियन गेम्स से रिलेटेड है, लेकिन इसमें कहा गया है कि वो कौन सा गेम है जो रिमूव कर दिया गया है, इसकी जो प्रोग्राम लिस्ट है कंप्लीटली उससे 2018 एशियन गेम्स में, जो कि जकार्ता और पलेम्बैंग में यहाँ पर संयुक्त रूप से हो रहे हैं। तो इसमें 2018 एशियन गेम्स में वो गेम अब नहीं रहेगा। तो ये दोस्तों क्रिकेट, तो आप इस चीज़ को भी यहाँ पर नोट डाउन कर लें। अगला जो दोस्तों क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा है कि who has won the man singles title of 2017 Monto Monte Carlo Masters tennis tournament, ठीक है। तो इसमें किसने मैन सिंगल्स में किसने जीता है ये आपको पता होना जरूरी है। तो ये दोस्तों राफेल नडाल ने, ठीक है। अब एक चीज और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि राफेल नडाल जो है ये स्पेन के खिलाड़ी हैं, ओके। तो आप इस चीज़ को यहाँ पर नोट डाउन कर लें। और इन्होंने ये अभी हाल ही में जीता और इन्होंने अल्बर्ट बिनोलस को हराया, ओके, जो मोनाको में हुए। तो इन ये गेम्स के बारे में आप इंफॉर्मेशन जो है आप और भी नोट डाउन कर सकते हैं। बाकी जरूरी यही है कि किसने जीता, फाइन, ये जरूरी चीज़ है यहाँ पर, ठीक है। अगला जो दोस्तों क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि ईरान ने अभी साइन किया है पहला एग्रीमेंट जो कि reconfiguration of its Arak reactor के लिए होगा, किस कंट्री के साथ में। तो अगर क्वेश्चन आपसे पूछा है कि अरक रिएक्टर ये कहाँ पर है, तो ये क्या है, ईरान के लिए, ठीक है। ईरान ने अभी एक एग्रीमेंट साइन किया है कि वो रिकॉन्फ़िगरेशन करेगा किसका, अरक रिएक्टर्स का, किस कंट्री के साथ में या किस कंट्री की हेल्प से ये एग्रीमेंट हुआ है, तो ये दोस्तों चाइना के साथ, ठीक है। तो ये चीज़ आप नोट डाउन कर लेंगे, चाइना और ईरान ने एक एमओयू या एक एग्रीमेंट जो है साइन किया है, reconfiguration of Iran Arak reactor. ये जो डील है ये atomic energy organisation of Iran जो AEOI के बीच में हुई है और चाइनीज कंपनी है। ऑफिशियल सेरेमनी हुई है ऑस्ट्रियन कैपिटल, जो ऑस्ट्रियन कैपिटल है वियना में। ऑस्ट्रिया की कैपिटल भी कई बार आपके एग्जाम्स में पूछी जाती है, ओके, तो आप इसको नोट डाउन भी कर लें, फाइन। तो वहाँ पर ये ऑफिशियल सेरेमनी में ये डील हुई है, ठीक है। अगला जो दोस्तों क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में अनाउंस किया है कि वो एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी को स्टार्टअप किया जाएगा जो दिव्यांग के लिए होगी, किस राज्य में होगा। बहुत ही जरूरी क्वेश्चन है। जो विकलांग हैं, जिनको अब स्टेटस दिव्यांग कहा जाता है, विकलांग नहीं कहा जाता, अब उनको दिव्यांग के नाम से जाना जाता है, तो उनके लिए एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी, वो किस राज्य में बनाई जाएगी, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो इसका सही जवाब है दोस्तों उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो आप इसको नोट डाउन कर लें। और जो एचआरडी मिनिस्टर हैं प्रकाश जावड़ेकर, इन्होंने इस चीज़ का अनाउंसमेंट किया है कि अब ये सेटअप होगा एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी दिव्यांग के लिए उत्तर प्रदेश में। और जो सुगम्य भारत अभियान है, ओके, ये एचआरडी मिनिस्ट्री ने इंस्ट्रक्शन दिया है कि ramps and install the lifts, lifts को इंस्टॉल किया जाएगा वहां पर। ये एक फैसिलिटीज होगी दिव्यांग के लिए इस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, और साथ में जो भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वहां पर दिव्यांग्स के लिए जो लिफ्ट फैसिलिटी है इसको प्रोवाइड किया जाए, ओके, वहां पर अगर मल्टीपल स्टोरी बिल्डिंग है तब। तो ये गाइडलाइंस कहाँ से आई हैं, एचआरडी मिनिस्ट्री की ओर से, ठीक है। अगला जो दोस्तों क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है कि भारत का पहला जो विलेज ऑफ बुक्स है वो किस राज्य में ओपन होने वाला है जो कि टूरिज्म को प्रमोट करेगा। To promote the tourism Bharat का first ever village of books कहां पर ओपन होगा, तो ये होगा दोस्तों महाराष्ट्र में, ठीक है। इससे एक सबसे बड़ी चीज आ जाती है कि उस जगह का नाम भी आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सा जगह का नाम क्या है, तो व्हीलर विलेज है, ठीक है। तो व्हीलर विलेज है, ये आप नोट डाउन कर लें कि व्हीलर विलेज, विलेज में जो महाराष्ट्र का है इसमें 4 मई से प्रमोट किया जाएगा टूरिज्म और मराठी लैंग्वेज को, ठीक है। तो आप ये चीज़ भी आप यहाँ पर नोट डाउन कर सकते हैं। और महाराष्ट्र टूरिज्म डेवलपमेंट जो कॉरपोरेशन है MTDC, इसने एक साइन किया है एग्रीमेंट जो एतिहाद और जेट एयरवेज के साथ में किया है, जिससे कि विजिटर्स को अट्रैक्ट किया जाए, जो वहाँ की हेरिटेज है उसके लिए, और टूरिज्म को बढ़ावा दिया जाए। ठीक है, तो इनके साथ में ये एग्रीमेंट भी हुआ है एतिहाद एंड जेट एयरवेज और MTDC Maharashtra tourism development corporation. ठीक है, तो ये चीज़ आप नोट डाउन दोस्तों कर लें। अगला जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है कि which country has to become the world's largest importer of LPG, liquefied petroleum gas. तो कई बार आपसे कभी-कभी फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है कि एलपीजी की फुल फॉर्म क्या है, तो ये है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। और लार्जेस्ट जो है इंपोर्टर कौन सा कंट्री बन चुका है इसमें आपसे पूछा गया है। और ये किसकी द्वारा रिपोर्ट है, petroleum planning and analysis cell, उसके द्वारा ये रिपोर्ट है। तो ये है चाइना। ठीक है, अब आपके अंदर एक क्यूरियोसिटी होगी कि भारत का कौन सा स्थान है, तो ये भी जरूरी आपको जानना है। ओके, तो दोस्तों चाइना की पोजीशन जो है वो टॉप पर है। ओके, और इंडिया जो है वो सेकंड पोजीशन पर आ गया है। ठीक है, भारत ने रिप्लेस कर दिया जापान को, जापान की जो नंबर दो की पोजीशन थी अब उसको इंडिया ने ऑक्यूपाई कर लिया है। ठीक है, तो ये चीज़ भी आप यहाँ पर नोट डाउन कर लें। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है इसमें कहा गया है कि which country is the world's largest military spender. दुनिया में दोस्तों मिलिट्री के ऊपर जो स्पेंड करने वाला है वो कौन सा कंट्री है जो सबसे ज़्यादा अमाउंट, सबसे ज़्यादा पैसे मिलिट्रीज के ऊपर लगाता है। अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आई है सिपरी के द्वारा। सिपरी क्या है? ये Stockholm International Peace Research Institute है। इसके द्वारा एक रिपोर्ट है कि सबसे ज़्यादा जो इन्वेस्टमेंट है सेना के ऊपर या फिर डिफेंस सेक्टर में कौन लगाता है। ठीक है, मिलिट्री स्पेंडर कौन सा कंट्री है सबसे ज़्यादा, तो ये है दोस्तों USA, United States of America. ठीक है, तो यूएस क्या करता है दोस्तों, लगभग 611 बिलियन डॉलर, ठीक है, 611 बिलियन डॉलर जो है इतना अमाउंट जो है सेना के ऊपर लगाता है। फाइन, तो ये चीज़ भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। और जो इंडियाज मिलिट्री एक्सपेंडिचर जो है ये लगभग 8.5% ग्रो हुआ है अभी पिछले दिनों में। ओके, और भारत जो है फिफ्थ लार्जेस्ट स्पेंडर है, जो दोस्तों 55.9 बिलियन डॉलर जो है ये सेना के ऊपर इन्वेस्ट करता है, जो हमारे यहाँ की डिफेंस सिस्टम है। तो आप देख सकते हैं 611 बिलियन और यहाँ पर 55 बिलियन, ठीक है, लगभग 12 गुना ज़्यादा अप्रॉक्स। ठीक है, तो ये दोस्तों इतना यूएस करता है। ओके, और चाइना जो है वो सेकंड पोजीशन पर है और रसिया जो है थर्ड पोजीशन पर आता है। तो यूएस के बाद में चाइना करता है, फिर रसिया करता है। अगला जो दोस्तों क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है कि CREDAI, ये क्रेडाई जो है इसने अभी हाल ही में एक एमओयू साइन किया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ में। तो ये कंसेशनल लोन देगा हाउसिंग प्रोजेक्ट्स के लिए। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि CREDAI ये है क्या, इसकी फुल फॉर्म क्या है। तो हम ये पहले जान लेते हैं कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों न्यू दिल्ली में। अब जानते हैं कि इसकी फुल फॉर्म क्या है। ये है Confederation of Real Estate Developers Association of India, CREDAI। और ये दोस्तों क्या है कि जो रियल एस्टेट डेवलपर्स हैं इनकी बॉडी है। ओके, इनकी ऑथराइजेशन बॉडी है जो इनको डील करती है। और एक एमओयू साइंड हुआ है रियल एस्टेट के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ में, जो कंसेशनल लोन प्रोवाइड कराएगा हाउसिंग प्रोजेक्ट्स के लिए। तो ये चीज़ भी आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं। ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन की बात अगर की जाए तो इसमें आपसे पूछा गया है कि जो वाइस प्रेसिडेंट हैं मोहम्मद हामिद अंसारी जी, ये भी अर्मानिया के विजिट पर हाल ही में गए। ओके, और ये अर्मानिया क्यों गए? क्योंकि जो हमारे यहाँ के डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं वो उनकी ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी थी, तो इस मौके पर वो गए वहाँ पर। तो क्वेश्चन आपसे पूछा सकता है कि अर्मानिया की कैपिटल क्या है, तो आप बताइए कैपिटल क्या है। ये दोस्तों ये रेवन, ठीक है, option number second is the right answer. और भी यहाँ पर एग्रीमेंट्स भी साइंड हुए हैं, ठीक है, जिसमें peaceful uses of the outer space है और कुछ एमओयू है आपके यूथ मैटर्स से रिलेटेड, ओके, और and a cultural cooperation for the years 2017 to 20 इसके लिए भी हुआ है। और जो ये दो देश हैं ये सेलिब्रेट कर रहे हैं twenty fifth anniversary of their diplomatic ties, ठीक है। इनकी कैपिटल क्या है? ये है दोस्तों येरेवन, और करेंसी क्या है? अर्मेनियन ड्रैम, ठीक है। ये जरूरी क्वेश्चन आप इसको यहाँ पर नोट डाउन कर सकते हैं। अगला जो प्रश्न है इसमें कहा गया है कि जो रेनिल विक्रमासिंघे हैं ये भी हाल ही में दिल्ली इन्होंने विजिट किया, तो आपको बताना है कि ये जो प्राइम मिनिस्टर हैं, प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर हैं, किस देश के हैं। तो आई होप आपको पता होगा, ये हैं दोस्तों श्रीलंका के, ठीक है। अब हम वो पूरा सिस्टम समझ लेते हैं कि भारत और श्रीलंका ने अभी कुछ एमओयू साइन किए हैं, economic cooperation in the presence of PM Modi and Sri Lankan prime minister Ranil Wickremesinghe in New Delhi. तो इस वजह से ये न्यूज़ में आए, ओके। तो आप इसको यहाँ पर नोट डाउन कर सकते हैं। दोस्तों क्या है कि कुछ जो इंडियन इन्वेस्टमेंट होगा उसमें क्या है कि development of the ports, oil tanks firms हैं वो हो जाएगा, और एलएनजी पावर प्लांट और पाइप गैस की सप्लाई कोलंबो के लिए है। तो ये सारी बातें यहाँ पर चर्चा हुई इन पर, ओके। तो जो मोटी बातें हैं वो मैंने यहाँ पर डिस्कशन किया उनका। अगली वीडियो में मैं आपको एक वीडियो और दूंगा इस अप्रैल मंथ के लिए, उसमें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का डिस्कशन होगा। दोस्तों आप लोग Current Affairs को नोट डाउन करते रहें और इसका जो PDF फॉर्मेट है ये आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगा, लेकिन जो बीच में डिटेल लिखी है ये आपको नहीं मिलेगी, ये आपको वीडियो से देखकर नोट डाउन करनी है, ओके। तो अगली वीडियो में मैं आपसे मिलूंगा, तब तक आप यहाँ पर अदर playlist को फॉलो कर सकते हैं और भी चीज़ें आपको मिलती रहेंगी इस तरह से। तो आप हमें ट्वीट कर सकते हैं, फेसबुक पर पेज पर ज्वाइन कर सकते हैं उस वेबसाइट से, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करना ना भूलें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बारे में बताएं भी। Thank you friends, have a good day.